नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AFFAIRS CLOUD में। तो दोस्तों, भारतीय सेना को बहुत ही जल्द एक ऐसा एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल मिलने वाला है जिससे दुश्मन के टैंकों की हालत पस्त हो जाएगी। और इसके लिए भारत डायनेमिक्स लिमिटेड यानी कि बीडीएल ने रूस की ओईएम यानी कि ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स के साथ समझौता किया है। और इसके आने से पाकिस्तान और चीन की सीमाओं पर भारतीय सेना की ताकत और भी ज्यादा बढ़ जाएगी। तो चलिए दोस्तों, बिना आपका समय बर्बाद किए इस एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल के बारे में बात करते हैं। दरअसल दोस्तों, इस एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल का नाम है konkurs M anti tank missile और इसके लिए बीडीएल ने भारतीय सेना के साथ तीन हजार एक सौ इकतीस पॉइंट बयासी करोड़ रुपए का समझौता किया है। और भारतीय सेना को तीन साल में ये एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल मिलेगी, जबकि बीडीएल ने रूस की संस्था के साथ ग्यारह हजार चार सौ करोड़ रुपए का समझौता किया है। और konkurs M को बीडीएल पूरी तरह से भारतीय सेना के लिए स्वदेशी हालातों के हिसाब से बनाएगा और इसका ज्यादातर हिस्सा स्वदेशी होगा। और बीडीएल ने भारत के कुछ मित्र देशों के साथ इस एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल का समझौता करने का भी प्लान बनाया है। और BDL konkurs M anti tank missile के अलावा man portable anti tank guided missile, Nag missile, Milan two T और अमोघा का निर्माण कर रहा है। और ये हथियार भी एक्सपोर्ट के लिए तैयार हैं। अभी जो konkurs M anti tank missile भारतीय सेना को मिलेगी वह दूसरे जनरेशन की मिसाइल होगी और यह किसी भी बख्तरबंद वाहन को उड़ा सकती है। और konkurs M anti tank missile में एक्सप्लोसिव रिएक्टिव आर्मर तकनीक लगी है जो किसी भी मजबूत टैंक को सेकंड्स में ध्वस्त करने की क्षमता रखती है। और यह मिसाइल जमीन पर स्टैंड लगाकर यह बीएमपी टू टैंक से भी लॉन्च की जा सकती है। और इसकी रेंज 75 से 4000 मीटर है और यह 4 किलोमीटर की दूरी मात्र 19 सेकंड में पूरी कर लेती है, यानी दुश्मन के टैंक के पास बचने के लिए ज्यादा समय होगा ही नहीं। वहीं konkurs M anti tank missile के पांच वर्जन दुनिया भर में उपलब्ध हैं, जिनमें दो का उपयोग कई सालों से दो दर्जन से ज्यादा देशों में किया जा रहा है। और इसका वजन करीब 14.6 किलोग्राम है और लॉन्च पोस्ट के साथ इसका वजन 22.5 किलोग्राम हो जाता है। और इसकी लंबाई 45 इंच है और इसकी चौड़ाई 5.3 इंच है। और इसका वारहेड यानी कि हथियार जिसे nine N one three one heat कहते हैं वह 2.7 किलोग्राम का होता है और यह हथियार टैंक से छूते ही फट जाता है। और ये konkurs M anti tank missile की अधिकतम गति 680 फीट प्रति सेकंड है और इसका इंजन सॉलिड फ्यूल रॉकेट वाला है और आमतौर पर इसकी रेंज 75 मीटर से लेकर 4 किलोमीटर होती है। यानी भारत की पश्चिमी और पूर्वी सीमा पर इसे तैनात करते ही दुश्मन देशों के टैंकों की हालत खराब हो जाएगी, क्योंकि यह फायर करते ही सीधे टैंकों को कंकाल बनाकर रख देगा। वहीं अब आप लोगों का क्या कहना है konkurs M anti tank missile के भारत और रूस के समझौते पर कमेंट में जरूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को जरूर दबाएं ताकि कोई भी वीडियो छूटे नहीं, सभी वीडियोस आप तक पहुंचे। धन्यवाद।